Hello students, welcome back. आज के इस लेक्चर में हम inequalities टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। inequalities देखने से पहले इक्वालिटीज देखते हैं। जैसे कि बहुत simple simple inequalities, x minus two is equal to zero, तो इसका सोल्यूशन क्या आता है, x इक्वल टू टू, ये हम सबको पता है ना। X square minus four is equal to zero, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, x square is equal to four which will give you x is equal to plus minus two. This is really simple, okay. तो इन्हीं क्वेश्चंस को अगर हम inequalities में ट्रांसफर करें, मतलब कि अगर ये क्वेश्चन आपको ऐसे आता x minus two greater than zero और x square minus four less than zero आ जाता लेट्स से, तो अब इनको कैसे सॉल्व करना है, इनके सॉल्यूशंस क्या होंगे, वही चीज़ हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए ज़रा, पहले हम साइंस देख लें, एक बार रिवाइज कर लें, ये आते सबको हैं, just for the sake of completion मैं दोबारा से इसमें लिख रहा हूँ। This symbol is for greater than generally, okay. Left hand side में जो क्वांटिटी रहेगी वो राइट हैंड साइड वाली क्वांटिटी से ग्रेटर रहेगी, ठीक है। और ये सिंबल आ जाता है लेस देन का। फिर ये सिंबल आता है जब हम नीचे इक्वालिटी भी यूज करते हैं, दिस इज ग्रेटर देन और इक्वल टू, ठीक। तो फर्स्ट सिंबल और थर्ड सिंबल में डिफरेंस ध्यान रखेंगे। ये सिर्फ लेफ्ट हैंड साइड वाली क्वांटिटी एग्जैक्टली ग्रेटर होगी राइट हैंड साइड से। इसमें क्या है कि लेफ्ट हैंड साइड वाली क्वांटिटी ग्रेटर भी हो सकती है और इक्वल भी हो सकती है। और ये सिंबल आ जाता है फिर लेस देन इक्वल टू का, लेस देन और इक्वल टू, ऑलराइट। सो ये चार सिंबल्स जो कि यूज होते हैं। आगे देखें जरा, इस पे एग्जांपल्स कर लेते हैं एक दो। जैसे वन ग्रेटर देन ज़ीरो, ये ट्रू है, ठीक है। तो two greater than equal to zero, यह बराबर है, तो inequalities में भी बराबर आ रहा है, तो ये दिस इज ट्रू। लेकिन अगर मैं इसको ऐसे लिखता टू ग्रेटर देन टू, तो अब ये स्टेटमेंट फॉल्स होती, ठीक है। नेक्स्ट माइनस वन अगर मैं कहूँ कि ज़ीरो से बड़ा है तो ये भी गलत स्टेटमेंट हो गई। मैं कहूँ one less than equal to one, ये ट्रू स्टेटमेंट है, बिकॉज वन इक्वल तो आ ही रहा है कम से कम, तो ये इनइक्वालिटी का जो इक्वालिटी वाला पार्ट है वो वेरीफाई हो रहा है, वो ट्रू निकल के आ रहा है, ठीक है।
Next we'll see intervals. First let's take an example, x greater than 2। अब इसको लिखने का तरीका क्या रहता है, हम इसको किस तरह से लिखते हैं वो हम इस टॉपिक में समझ रहे हैं, ठीक है, इंटरवल्स में। तो ये इसको हम इस तरह से लिखते हैं, x belongs to 2 to infinity round bracket. ये जो राउंड ब्रैकेट होती है ये इस तरह की, इसे, इसे हम बोलते हैं ओपन इंटरवल। दोनों तरफ राउंड ब्रैकेट का मतलब ओपन इंटरवल। अब इसको अगर मैं नंबर लाइन पे प्लॉट करूं तो ये कुछ इस तरह से प्लॉट होगा। यहाँ पे अगर ज़ीरो है, वन टू थ्री फोर और आगे नंबर्स हैं, तो ये चीज़ क्या कह रही है कि ये कह रहा है ये टू से बड़ा नंबर है लेकिन टू के इक्वल नहीं है। अब हम नंबर लाइन पे जब प्लॉट करते हैं, जो चीज़ टू से बड़ी हो लेकिन इक्वल ना आ रही हो उसको हम ओपन सर्कल से डिनोट करते हैं। तो ओपन सर्कल मतलब अगर इक्वालिटी नहीं आ रही, और क्लोज सर्कल एक होता है इस तरह से फिल्ड सर्कल, इसको हम क्लोज्ड सर्कल बोलते हैं, और ये अपना ओपन सर्कल आ गया। ये क्लोज सर्कल हम इक्वालिटी के लिए यूज करते हैं। अगर हमें श्योर हो कि नंबर टू के बराबर भी है अगर और उससे बड़ा है तो फिर हम इक्वालिटी के लिए क्लोज सर्कल यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये बोल रहा है कि टू से एग्जैक्टली बड़ा, तो टू नहीं आना चाहिए। अगर नंबर नहीं आ रहा तो फिर इसको हम ओपन सर्कल से डिनोट करते हैं। और ये इस तरह से एरो लगा दी कि मतलब हमारा जो x है वो टू की वैल्यू को छोड़ के उससे सारी बड़ी वैल्यूज ले सकता है। मतलब x can take two point zero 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 one, ये वाला नंबर x अटेन कर सकता है, that will be greater than two, ये इनइक्वालिटी सेटिस्फाई हो जाएगी। लेकिन x की वैल्यू एग्जैक्टली टू नहीं आ सकती। यहाँ पे यही कहने का हमारा मीनिंग है। एक और एग्जांपल देते हैं, जैसे कि मान लो नंबर लाइन इस तरह से हो, वन और यहाँ पे टू आया, थ्री एंड ज़ीरो, और फिर हमने इस तरह से शो करी नंबर लाइन अगर, तो इसका मतलब क्या है कि जो अपने x की वैल्यू है अब वो यहाँ पे ओपन है, देखो ओपन सर्कल है तो यहाँ पे ब्रैकेट राउंड ब्रैकेट आएगी, और ये वन से शुरू हुआ और टू तक वैल्यूज आ सकते हैं। So x belongs to one to two, ये दोनों ओपन सर्कल की एग्जाम्पल आ गई फिर, ठीक है। इसको चाहे तो हम इस तरह से शेड भी कर सकते हैं।
ये तो हुआ ओपन इंटरवल जब दोनों तरफ ओपन ब्रैकेट आती हैं। एक चीज का ध्यान रख लेंगे कि जब भी इन्फिनिटी होगा ना, इन्फिनिटी पे हमेशा ओपन ब्रैकेट आती है। ओपन ब्रैकेट की बजाय अगर हम इसको बोले कि इन्फिनिटी पे हमेशा राउंड ब्रैकेट आती है, open circle round bracket. Alright, next देखा हमने सेकंड। सेकंड में अगर हम देखें तो सेकंड वाले को हम किस तरह से देख सकते हैं। अगर फर्स्ट ओपन इंटरवल था तो सेकंड वाला हम क्लोज इंटरवल पढ़ते हैं। क्लोज इंटरवल के लिए हम दोनों तरफ स्क्वायर ब्रैकेट यूज करते हैं इस तरह से, और इसका मीनिंग क्या होता है ये भी हम अभी एक एग्जांपल से देखेंगे। लेट्स से ये जीरो है, वन टू एंड थ्री, और हमारा जो सोल्यूशन है वो इस तरह से मार्क किया हुआ है, यहाँ वन से टू तक, और दोनों तरफ क्लोज सर्कल है। तो अब ये हमें क्या कहना चाहता है कि x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक हो सकती है, x can belong from one to two, x belongs to, ये जो सिंबल है that is belongs to. So x की वैल्यू वन से टू तक हो सकती है, वन भी हो सकती है एंड टू भी हो सकती है, और उसके बीच में आने वाले सारे रियल नंबर्स x को हम वैल्यू दे सकते हैं। तो दैट इज क्लोज इंटरवल। फिर हमने थर्ड देखा, दैट इज सेमी क्लोज्ड। इसको हम सेमी ओपन भी बोल सकते हैं, ये अपनी मर्जी है। सेमी क्लोज्ड को या सेमी ओपन कह लो। इसमें क्या होता है कि एक तरफ ओपन राउंड ब्रैकेट, एक तरफ square bracket. For example zero one two three, अगर इस तरह से प्लॉटिंग की हुई है तो इसका मतलब कि टू पे क्लोज सर्कल है, वन पे ओपन सर्कल है, तो वन पे राउंड ब्रैकेट आएगी और टू पे स्क्वायर ब्रैकेट आएगी। इन्फिनिटी पे ध्यान रखेंगे हमेशा ही राउंड ब्रैकेट आती है। तो इस क्वेश्चन में कहने का क्या मतलब है कि x की वैल्यू टू आ सकती है, x की वैल्यू वन और टू के बीच में कोई भी आ सकती है, लेकिन x की वैल्यू एग्जैक्टली वन नहीं आएगी, ठीक है। और फिर एक और एग्जांपल ले ली इसमें, जैसे कि ज़ीरो वन टू थ्री और इधर क्लोज कर दिया और इस बार इधर ओपन कर दिया, तो अब आंसर क्या आएगा, x belongs to close one to open two. इस तरह से हम इसको रीड करते हैं, ठीक है। सो ये हो गया अपना semi close and semi open. आप इनको कोई भी दोनों में से नाम दे सकते हो जो आपको पसंद हो। नेक्स्ट देखते हैं, एक और स्पेशल केस आ जाता है करली ब्रैकेट्स का।
कई बार क्या होता है कि मान लो इस तरह से सोल्यूशन दे रखा है ज़ीरो वन टू थ्री और वो कह रहा है कि ये नंबर आंसर है, ये नंबर आंसर। अब क्या है कि ये दोनों ही आंसर है, सिर्फ इनके आने बीच में आने वाले नंबर्स वो आंसर का पार्ट नहीं है। तो अब इसको हम कैसे लिखते हैं, देखिए वन कॉमा टू, ये करली ब्रैकेट से लिखा जाता है जैसे सेट्स में लिखते थे। तो इसका क्या मतलब है, इसके दो ही सोल्यूशन है, एक x इक्वल टू वन, एक x इक्वल टू टू, ये दोनों इसके आंसर का पार्ट होंगे। वन और टू के बीच में आने वाले कोई नंबर इसका पार्ट नहीं होंगे। लेकिन जो हमने पिछले क्वेश्चंस करें, इनका मतलब है कि वन भी आ सकता है, one point one, one point two, one point three, up to two कोई भी नंबर आ सकता है टू को छोड़ के इस सिनेरियो में। तो करली ब्रैकेट्स हम तब यूज करते हैं जब हमारे पास लिमिटेड नंबर ऑफ हमने इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करना है या पर्टिकुलर नंबर्स को रिप्रेजेंट करना है, हम रियल नंबर को नहीं कर रहे एक पर्टिकुलर इंटरवल में, ठीक है। यहाँ पे जो सॉल्यूशंस है वो स्टैंड अलोन सॉल्यूशंस है, अलग अलग डिफरेंट पॉइंट्स की फॉर्म में सोल्यूशन है। एक और एग्जांपल देख लिया, जैसे आपको कोई कहे कि natural numbers, natural numbers from two to fifty लिख के दिखाओ। अगर ऐसा कोई कहे कि सेट्स की फॉर्म में लिखना है, अब आप इसको ऐसे ही नहीं लिख सकते, x बिलोंग्स टू, हम ऐसे लिख दें टू से लेके जी फिफ्टी तक, तो इसमें तो बहुत सारे फ्रैक्शंस भी आ गए, बहुत सारे इरेशनल नंबर्स आ गए, वो सब इंटीजर्स नहीं है, वो सब नेचुरल नंबर्स नहीं है, उनको हमें रिमूव करना पड़ेगा अपने सेट से। तो इसको लिखने का सही तरीका कुछ ऐसा है, हम इसको ऐसे लिखेंगे करली ब्रैकेट्स की हेल्प से, टू थ्री फोर और फिर यहाँ पे डैश डैश लगा दिया, यहाँ पे forty nine and then we can write fifty here and then curly bracket close. Alright, तो ये सही तरीका हुआ इस क्वेश्चन को प्लॉट करने का, इस क्वेश्चन को लिखने का। अगर प्लॉटिंग की बात करें तो ज़ीरो वन टू थ्री फोर और ऐसे ऐसे शो कर सकते हैं हम, यहाँ पे फोर्टी नाइन और फिर यहाँ पे फिफ्टी, यहाँ पे फिफ्टी आएगा, ठीक है। एंड uh, फिर हमने क्या किया, यहाँ पे प्लॉट्स करने शुरू करे, यहाँ पे टू आंसर है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, इसी तरह से फोर्टी नाइन फिफ्टी तक ये सारे नेचुरल नंबर्स आंसर का पार्ट बन जाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं, इन्हीं के बेस पे हम कुछ एग्जांपल्स करते हैं ताकि और क्लैरिटी आए इस टॉपिक में। Let's see some examples.
जैसे कि x greater than equal to two लिखना हो तो इसका मतलब है कि x टू के बराबर है और टू से बड़ा है, तो टू से बड़ा तो कुछ भी हो सकता है, तो x belongs to two to infinity हम इस तरह से लिख सकते हैं। और अगर नंबर लाइन पे प्लॉट करना हो तो प्लॉटिंग कुछ इस तरह से होगी कि यहाँ पे टू आ गया, ये टू के इक्वल आ गया, और फिर उससे बड़े कोई भी नंबर आ सकते हैं three four up to infinity. I am sure आपको ये सारा समझ में आ रहा होगा। आगे देखें, जैसे x less than equal to five है, तो इसका मतलब कि x की वैल्यू पाँच से ज़्यादा नहीं हो सकती और कम जितनी मर्जी हो सकती है। यहाँ से माइनस इन्फिनिटी से पिक किया ओपन ब्रैक राउंड ब्रैकेट के साथ टू फाइव क्लोज, इस तरह से। और अगर इसको प्लॉट करना है तो प्लॉट भी कर सकते हैं। लेट से यहाँ पे थ्री आया, फिर फोर आया, फिर फाइव आया, तो यहाँ से फाइव की वैल्यू इक्वल आ गई फाइव के, और उसके बाद पीछे की तरफ हमने इस तरह से एरो प्लॉट कर दी। तो that will tell us the answer as के आंसर माइनस इन्फिनिटी से लेके फाइव तक कोई भी आंसर आ सकता है। ठीक है, और देखते हैं एग्जाम्पल। मान लो इस तरह से लिखा हो x की वैल्यू टू से लेके फाइव तक, तो इसका सोल्यूशन आया कि जो x है अपना वो टू से x belongs to open two to five, कुछ इस तरह से। ठीक है, तो x की वैल्यू टू टू फाइव कोई भी वैल्यू हो सकती है। तो इसको अगर हम नंबर लाइन पे प्लॉट करेंगे तो नंबर लाइन पे कैसे प्लॉट होगा, ज़ीरो वन टू थ्री फोर और फाइव, और लेट से यहाँ पे सिक्स है, तो यहाँ पे आंसर आया टू ओपन से फाइव ओपन। एक और एग्जांपल लिया, let say x belongs to minus one equal less than equal to minus one से greater than equal to minus one से less than equal to two, तो इसको इस तरह से लिखेंगे x belongs to minus one to two, और जब इसको प्लॉट करेंगे दोनों तरफ क्लोज ब्रैकेट आएगी, बिकॉज यहाँ पे भी इक्वालिटी आ रही है, यहाँ पे भी इक्वालिटी आ रही है। तो जब हम प्लॉट करेंगे इसकी प्लॉटिंग होगी तो कुछ इस तरह से कर सकते हैं, minus two minus one zero one two three, तो अपना आंसर माइनस वन से लेके टू तक आ रहा है। तो ये इस तरह से दोनों तरफ क्लोज सर्कल से हम इसको प्लॉट करेंगे। ठीक है, कुछ अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप एक बार रिवाइंड करके दोबारा से देख सकते हैं।
आगे चलें, एक और एग्जांपल लेते हैं, फिर नेक्स्ट एक नोट लिखेंगे। तो x की वैल्यू ज़ीरो से टू तक हो सकती है। अगर इस तरह से दिया तो it will be like x belongs to close zero to open two. और प्लॉटिंग करनी है तो यहाँ पे अगर ज़ीरो माइनस वन वन और टू और थ्री है तो ये क्लोज ज़ीरो से लेके ओपन टू तक जा रहा है, तो यहाँ पे ओपन सर्कल रखेंगे। So this will be the plotting. ठीक है, आगे चलें, एक नोट लिखें फिर नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। नोट में हम वही लिख रहे हैं कि infinity and minus infinity are always in open brackets. हमेशा ओपन ब्रैकेट ओपन सर्कल से डिनोट करेंगे, राउंड ब्रैकेट से आप ओपन ब्रैकेट या फिर राउंड ब्रैकेट बोल सकते हो। इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी हमेशा इसी तरह से डिनोट की जाएंगी। ठीक है, आगे चलते हैं। अब एक बेसिक प्रॉपर्टीज देखते हैं inequalities की। फर्स्ट देखें कि अगर ए बी से बड़ा है, if A is greater than B, और हमारे पास एक सी नंबर है जो कि कोई भी रियल नंबर हो सकता है, C belongs to set of real numbers, तो अगर सी कोई भी रियल नंबर हो सकता है तो अगर हम इसमें ऐड करते हैं सी को, ए प्लस सी, और बी में भी ऐड करते हैं सी को, तो इनइक्वालिटी का जो साइन है वो चेंज नहीं होगा, वो उसी तरह से रहेगा और हम नंबर्स ऐड कर सकते हैं। यही हमारा पहला रिजल्ट है कि हम इनइक्वालिटी में अगर आपको कोई भी रियल नंबर ऐड करना हो तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपने सब्ट्रैक्ट भी करना है तो आप सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं ना। तो रियल नंबर कोई भी ऐड हो सकता है या सब्ट्रैक्ट हो सकता है किसी भी इनइक्वालिटी में। या आप एक छोटी सी एग्जांपल लेके चेक भी कर सकते हो। मान लो हमारे पास टू लेस देन फाइव है, तो अगर आप इसमें प्लस थ्री करो दोनों तरफ तो टू प्लस थ्री ये अभी भी छोटा ही रहेगा फाइव प्लस थ्री से, बिकॉज इसकी वैल्यू फाइव आ जाएगी और इसकी वैल्यू एट। तो inequalities में आप कोई भी रियल नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, उससे इनइक्वालिटी के साइन पे जो ग्रेटर देन और लेस देन वाले साइंस हैं उनमें कोई भी चेंज नहीं आती है। एक और देखिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी कि अगर A greater than B है, ठीक है। अब अगर आप इसमें मल्टीप्लाई करते हो चीज़ें, अगर आप इसमें फर्स्ट थिंग, अगर आपका c एक पॉजिटिव रियल नंबर है, अगर c पॉजिटिव रियल नंबर है और आप इसमें चीज़ें मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इस तरह से A C greater than B C, मतलब अगर आप पॉजिटिव क्वांटिटी से किसी इनइक्वालिटी को मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज नहीं होगा। I will repeat कि अगर आप किसी पॉजिटिव क्वांटिटी से किसी इनइक्वालिटी को मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज नहीं होता। लेकिन अगर आप c मान लो आपका नेगेटिव है और अब आप c से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो अब आपकी इनइक्वालिटी का साइन रिवर्स हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो inequalities का साइन जो होता है, अगर आप नेगेटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करोगे इनइक्वालिटी को तो उसका साइन आपको चेंज करना पड़ेगा। इसको हम एक बार लिख लेते हैं ताकि आपको याद रहे। देखें जरा, नोट लिख लिया एक नीचे, sign of inequalities changes if it is multiplied by a negative quantity। अगर हम इनइक्वालिटी को किसी नेगेटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें उसका साइन चेंज करना पड़ता है, ठीक है। अगर ग्रेटर देन है तो लेस देन बन जाएगा, अगर लेस देन है तो ग्रेटर देन बन जाएगा। एग्जाम्पल देख सकते हैं इसकी। लेट्स से वन लेस देन टू था, हमने इसको नेगेटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करा लेट्स से माइनस थ्री से, तो अब ये माइनस थ्री बना और ये माइनस सिक्स बना। अब हम इसका साइन इस तरह से नहीं डाल सकते, तो ये तो गलत हो जाएगा क्योंकि माइनस सिक्स तो छोटा होता है। तो इस समय हमें इस इनइक्वालिटी का साइन चेंज करना पड़ेगा, that is the correct form. लेकिन अगर आप इसको पॉजिटिव क्वांटिटी से ही मल्टीप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा और यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, तब हमें साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे आगे से कि जब भी किसी इनइक्वालिटी को नेगेटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करें तो उस इनइक्वालिटी का साइन जरूर चेंज कर दें। अगर ऐसा भी होता कि two less than equal to five है, तो अगर आप नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो it will be minus six greater than equal to minus of fifteen.
ठीक है, तो इनइक्वालिटी का साइन तो हमें चेंज करना ही पड़ेगा, चाहे वो ग्रेटर देन वाली इनइक्वालिटी है, चाहे लेस देन वाली, चाहे लेस देन इक्वल टू वाली और चाहे ग्रेटर देन इक्वल टू वाली। तो इनइक्वालिटी को जब भी नेगेटिव साइन से, नेगेटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन जरूर चेंज करेंगे। ये बात को मैंने अब काफ़ी बार रिपीट कर दिया है, ठीक है। जैसे कि एक एग्जांपल करते हैं, अगर आपको minus x greater than six दे रखा हो और आपको बोले कि एक्स की, एक्स का सोल्यूशन निकालो या फिर एक्स की वैल्यू निकालो, तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों तरफ। दोनों तरफ जब माइनस वन से मल्टीप्लाई करा तो इनइक्वालिटी का साइन यहाँ पे तो प्लस एक्स आ जाएगा, साइन हमें इनइक्वालिटी का चेंज करना पड़ेगा। तो ये चीज़ क्या हुई, अब इसको तो हम इस तरह से लिख सकते हैं, x belongs to minus infinity open से लेके माइनस सिक्स ओपन तक। प्लॉट भी करना है तो प्लॉटिंग भी अब हमें आती है, अभी अभी हमने ये कॉन्सेप्ट सीखा है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं। जब भी नेगेटिव क्वांटिटी से आप मल्टीप्लाई करोगे तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज होगा। अब यही चीज़ बिल्कुल एग्जैक्टली डिवीजन में भी हम यूज़ करते हैं कि अगर आप नेगेटिव क्वांटिटी से डिवाइड करोगे तब आपको साइन चेंज करना पड़ेगा। इसको लिख लेते हैं, लेट से ए ग्रेटर देन बी है, तो अगर आप नेगेटिव, अगर आपने लेट से सी पॉजिटिव से स्टार्ट करा, अगर आप इसको लिख रहे हैं a by c greater than b by c, ये कब होगा, जब सी पॉजिटिव है तब आपको इनइक्वालिटी का साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका सी नेगेटिव है तो जब आप डिवाइड करोगे then you have to change the sign of inequality, ठीक है। ऑब्वियसली जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि फिर नॉट डिफाइंड टर्म बन जाएगी। I hope are you are getting this concept. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, कई बार बच्चे इसमें काफ़ी सारी गलतियां करते हैं, ठीक है। लेट्स मूव फर्दर, तीन चार क्वेश्चन करते हैं इसी कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। लेट्स से फर्स्ट देखा हमने x minus two greater than minus one, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, इसको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं इस तरह से कि x greater than minus two उधर गया तो ये बना टू प्लस का और minus one, so x greater than one आया, तो आंसर कितना आ गया, x belongs to one to infinity. Second example देखिए, x plus three less than equal to seven, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं x less than equal to seven, ये थ्री उधर चला जाएगा तो सेवन माइनस थ्री ये आ जाएगा x less than equal to four, तो आंसर लिख सकते हैं x belongs to minus infinity to four. और देखिए एग्जाम्पल एक, लेट से two x minus three greater than seven, तो ये कितना आएगा, two x greater than seven plus three which is two x greater than ten, so x greater than five आ गया। X ग्रेटर देन फाइव आया तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, x belongs to five to infinity, ठीक है। आगे देखा, लेट से अपने पास है three x minus five greater than zero, इसको कैसे लिख सकते हैं, x ग्रेटर देन फाइव, ये फाइव उधर गया, फिर थ्री नीचे आ जाएगा, पॉजिटिव क्वांटिटी है तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज करने की जरूरत नहीं है। So answer will be x belongs to five by three open to infinity, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हो गए जो कॉन्सेप्ट्स हमने अभी अभी पढ़े हैं उसके बेस पे। चलिए आगे चलते हैं, दो ऑपरेशंस देखते हैं inequalities के टॉपिक में, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस हैं जो हमने सेट्स में भी देखे हैं, that is union and intersection. इसको बहुत ध्यान से समझना, नहीं तो आगे फिर काफ़ी डिफिकल्टी आती है आगे क्वेश्चंस करने में। यूनियन का बेसिकली हमने लास्ट लेक्चर में मीनिंग क्या देखा है कि यूनियन में हम सेट्स वाले दो, अगर दो सेट्स हैं तो यूनियन में हम उन दोनों सेट्स को कंबाइन कर देते हैं। यहाँ पे बेसिकली सेट्स कंबाइन होते हैं, और इंटरसेक्शन में क्या होता है कि सेट्स के जो कॉमन एलिमेंट्स है उनको हम इंक्लूड करते हैं। तो ये बेसिक डिफरेंस है यूनियन में और इंटरसेक्शन में, ठीक है। यूनियन को इंग्लिश में हम और से डिनोट करते हैं और इंटरसेक्शन को अगर इंग्लिश वर्ड से डिनोट करना है that is and. Alright, तो अब ज़रा देखें, इनमें एग्जांपल्स देखते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो ध्यान से करेंगे इसको। फर्स्ट, कहीं पे लिखा हो कि x greater than two and x less than equal to seven, अब इसका क्या मतलब है, यहाँ पे प्लॉट करा, ये कहता है कि x टू से बड़ा है, टू के इक्वल नहीं है, तो ओपन सर्कल टू से यहाँ इधर इन्फिनिटी तक। एक कह रहा है x की वैल्यू सेवन से सेवन के इक्वल है या फिर उससे छोटी वैल्यू है, तो इनके आंसर आए ये वाले। अब दोनों का अगर एंड करना है, एंड है यहाँ पे, यहाँ पे word is that is governing the operation, that is and. And मतलब हमें इंटरसेक्शन करनी है, मतलब हमें कॉमन एलिमेंट्स देखने हैं, तो कॉमन एलिमेंट्स वाला पोर्शन तो फिर ये वाला पोर्शन आएगा। इसको हम दूसरे पेन से शेड कर देते हैं फॉर योर कन्वीनियंस, ये ऐसे कर दिया। तो जो, जो ये हमने शेडिंग करी है तो ये किसको डिनोट कर रही है, जो इन दोनों के कॉमन एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो इन कॉमन एलिमेंट्स को हम इस तरह से लिख सकते हैं, Finally x belongs to, तो टू तो एक ही में आ रहा है तो वो तो कॉमन होगा नहीं, है ना। टू से बड़े एलिमेंट और सात से छोटे, तो यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट आ जाएगी, ओपन टू टू क्लोज सेवन, जो भी कॉमन पोर्शन आया वही हमने एंड में इसको इंक्लूड करा, that is intersection of two solutions. समझ में आपको आ जाना चाहिए ये टॉपिक। अभी सेकंड देखें, x greater than equal to three and x less than two. चलिए प्लॉटिंग करते हैं। तीन से बड़ा, तो तीन से बड़ा तो ये पोर्शन हुआ, ये तीन के इक्वल और उससे बड़ा, और फिर दूसरा ये कह रहा है दो से छोटा, तो दो से छोटा ये हुआ। अब इन दोनों में कॉमन पोर्शन क्या आया, इन दोनों का कॉमन पोर्शन क्या आया, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे एंड लिखा हुआ, तो कॉमन पोर्शन तो कुछ भी नहीं आया, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, x belongs to फाइव, मतलब इसका हमें कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा। और देखिए एग्जाम्पल एक, x greater than equal to three and x greater than equal to five, plot किया इसको, ये लाइन ले ली, एक कह रहा है थ्री से थ्री के इक्वल या उससे बड़ा, दूसरा कह रहा है कि फाइव के इक्वल या उससे बड़ा, तो दोनों का फिर कॉमन पोर्शन क्या बना, ये वाला रीजन सारा कॉमन रीजन आ जाएगा, तो answer will be x belongs to five close से इन्फिनिटी ओपन तक। आगे चलते हैं, लेट से ऐसा दिया हुआ है x टू से लेके सेवन तक, ठीक है, एंड जो अपना दूसरा x है वो दिया है थ्री से लेके टेन तक। अब इन दोनों को प्लॉट करना पड़ेगा, तो पहले नंबर लाइन बना ली, यहाँ पे टू और यहाँ थ्री लिख लिया, यहाँ पे सेवन एक नंबर आएगा, यहाँ पे टेन आ गया। तो पहला कह रहा है एक्स टू क्लोज से, ये टू क्लोज लिया और सेवन ओपन तक, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, थ्री क्लोज से टेन ओपन तक। तो इनका अगर हम कॉमन पोर्शन देखें तो कॉमन पोर्शन कितना बनेगा, यहाँ से लेके इस पॉइंट तक बन जाएगा ये सारा रीजन, कॉमन रीजन, ठीक है। तो answer will be x belongs to three तो दोनों में आ रहा है तो थ्री पे तो क्लोज कर देंगे, लेकिन जो सेवन है वो इसमें नहीं आ रहा, इसमें आ रहा है, तो सेवन कॉमन में तो नहीं आएगा फिर, तो सेवन में ओपन रखेंगे, तो x belongs to three to seven.
मुझे उम्मीद है आपको ये चीज़ें सब समझ में आ रही होंगी। और देखिए एग्जाम्पल और क्लैरिटी आएगी और बढ़िया क्वेश्चन करते हैं। Three x minus seven minus five लिख लेते हैं। Let's say minus five greater than equal to one and x minus seven less than five. अब इसमें क्या है, इसमें इनइक्वालिटी दे रखी है पहले से, तो पहले इसको सॉल्व करना पड़ेगा थोड़ा सा। तो इसको हमने देख लिख सकते हैं three x greater than equal to five plus one six, तो x greater than equal to two, और यहाँ से एंड चल रहा है, इस एंड का जरूर ध्यान रखेंगे। ये आया x लेस देन सात और पाँच बारह, x less than twelve. तो अब इन दोनों को प्लॉट करेंगे। यहाँ पे टू आया, एक आंसर बोल रहा है कि हमारा आंसर है जी हम टू के बराबर या फिर टू से बड़ा। दूसरा क्या बोलता है कि बारह के बारह के बराबर तो नहीं है तो ओपन सर्कल, और बारह से छोटा आ सकता है आंसर, ठीक है जी। तो इनका फिर अब कॉमन पोर्शन क्या आएगा, इनका तो कॉमन पोर्शन फिर यहाँ से लेके इस ट्वेल्व को छोड़ देते हैं, जो ये रीजन बना सारा, तो ये अपना कॉमन रीजन आ गया। तो आंसर कैसे लिखेंगे, x belongs to to तो दोनों में आ रहा है, तो टू पे क्लोज कॉमा ट्वेल्व पे ओपन। कुछ भी डाउट आ रहा हो तो आप पीछे रिवाइंड करें और दोबारा से उसको क्लैरिफाई करें before proceeding further. Next example ली हमने, five minus x greater than equal to three and seven minus three x less than five. इसको भी देख लेते हैं। तो x उधर गया और थ्री इधर आ गया, ऐसे कर सकते हैं, या फिर आप ऐसे करो कि फाइव को उधर ले जाओ तो minus x greater than equal to three minus five, और यहाँ से आया minus x greater than equal to minus two. अब माइनस वन से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया, जब आप माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा x less than equal to two. Inequality का साइन तो आपको चेंज करना ही पड़ेगा जब आप माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे। और इसको हमने सॉल्व किया तो माइनस सेवन को उधर, सेवन को उधर ले गए तो माइनस सेवन बन जाएगा, less than five minus seven, तो ये बना minus three x less than minus two. अब फिर माइनस वन से मल्टीप्लाई करा तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो three x greater than two आ जाएगा, इनइक्वालिटी का साइन चेंज हुआ। इस चीज़ को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए। तो x greater than two by three आ गया अपना, x greater than two by three, ठीक है। अब इन दोनों को प्लॉट कर लिया नंबर लाइन पे, ये नंबर लाइन ली, एक कह रहा है टू बाई थ्री और टू इधर आ जाए, तो फर्स्ट ये वाला क्या कह रहा है, ये कहता है कि भाई अपना नंबर टू के बराबर या उससे छोटा हो सकता है x, और ये कहता है कि x की वैल्यू जो है वो टू बाई थ्री, सॉरी यहाँ पे ओपन आएगा, टू बाई थ्री ओपन से बड़ी हो सकती है। तो फाइनली कॉमन पोर्शन क्या आ रहा है, ये वाला रीजन अपना बीच का कॉमन आ रहा है। तो कॉमन रीजन को किस तरह से लिखेंगे, x belongs to two by three open से लेके टू क्लोज तक। बस यही है इंटरसेक्शन वाले पोर्शन में, ठीक है। तो ये सारे एग्जांपल्स हमने एंड वाली देखी। अब इसी तरह से हम आगे और वाले एग्जांपल्स देखेंगे जब यूनियन हो रही होगी, ठीक है। तो अगला टॉपिक देखें, यूनियन वाले क्वेश्चंस करते हैं कुछ। यूनियन को जो इंग्लिश का वर्ड यूज हो रहा होगा वो और यूज हो रहा होगा, ये इंग्लिश वाला और है, ये हिंदी वाला और नहीं है। ये हिंदी वाला और तो इंग्लिश में एंड बन जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात का। तो पहला पॉइंट देखा, एक एग्जांपल देखी, x greater than equal to one और x less than zero। Plot करते हैं दोनों को, यहाँ पे ज़ीरो आया और यहाँ पे वन आया। ये कह रहा है x वन के बराबर हो सकता है या उससे बड़ा, और x ज़ीरो से आपको कह रहा है कम रखना है, इस तरह से कर लिया। तो अब इन दोनों की यूनियन करनी है, मतलब ये वाला सोल्यूशन भी आना चाहिए और ये वाला सोल्यूशन भी आना चाहिए। आप ध्यान से देखें हम इसको किस तरह से लिख रहे हैं। तो इसको ऐसे लिखेंगे, x belongs to, पहले तो इसको लिखा, ये इसको लिख सकते हैं माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो ओपन दोनों तरफ, यूनियन, यूनियन क्या, वन क्लोज से इन्फिनिटी ओपन। ध्यान से देखिए, इसको दोबारा देख लें, माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो दोनों तरफ ओपन, यूनियन वन से इन्फिनिटी। तो इसको लिखने का तरीका ये हुआ। और क्वेश्चन करते हैं फिर और समझ आएगा। X greater than equal to one और x less than five, देखिए जरा इसमें क्या आता है, प्लॉट करते हैं। कह रहा है वन से, ये वन और फाइव कर लिया पहले, तो वन के इक्वल या उससे बड़ा, और दूसरा कह रहा है कि पाँच से छोटा, पाँच के इक्वल नहीं है, ठीक है, पाँच से छोटा, इस तरह से। तो अब, अब अगर आप दोनों का यूनियन करोगे तो इधर से तो सारे नंबर आ रहे हैं, ये वाले नंबर्स भी आ रहे हैं और ये आगे वाले नंबर्स भी सारे आ रहे हैं। तो यहाँ पे तो फिर x की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी आ गई, या फिर आप कह लो x तो सारे रियल नंबर्स अटेन कर सकता है, कोई भी वैल्यू x की आ सकती है, ठीक है। और देखा एक एग्जांपल, Let's say x greater than equal to one और x लेस देन, x को ग्रेटर देन टू कर लिया लेट से, ठीक है, x greater than equal to one और x ग्रेटर देन टू, तो इन दोनों को प्लॉट करा तो यहाँ पे वन आया, यहाँ टू आया। एक ने बोला आंसर क्या कि वन के बराबर या उससे बड़ा, दूसरे ने बोला कि टू से बड़ा, बराबर तो नहीं, टू से बड़ा। तब दोनों का कॉमन, दोनों का यूनियन कितना आएगा, कॉमन पोर्शन नहीं निकालना हमें, हमें यूनियन निकालनी है कि सारा चीज़ें ऐड हो जाएं, सब सोल्यूशन आए, इसके भी आए और इसके भी आ जाएं, दोनों के ऐड करके, तो आंसर आ जाएगा x belongs to one close से इन्फिनिटी ओपन। आ रहा है ना समझ में सब कुछ? नहीं आ रहा तो फिर मैं बार बार बोल रहा हूँ, आगे बढ़ने से पहले पीछे वाले लेक्चर्स, पीछे वाले टॉपिक्स अच्छे से तैयार कर लें, ठीक है। अब और देखें आगे, एक एग्जांपल ले लेते हैं और उसमें बस आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि कई बार क्या होता है कि प्लॉटिंग कुछ इस तरह से होती है कि आंसर ना ऐसे आ रहे हैं, मान लो ये वन है, ये थ्री है और उसके बाद ये फाइव है, इस तरह से, और आप इसको इंटरवल की फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं। देखिए इसको लिखने के कई सारे तरीके हैं। एक है कि आप लिख लो इसको x belongs to one open से थ्री ओपन और फिर यूनियन कर दो थ्री ओपन से फाइव क्लोज, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे लिख लो x belongs to one open से फाइव क्लोज और इसमें से माइनस कर दो जो एक नंबर थ्री हमें नहीं चाहिए, थ्री भी ओपन है ना तो थ्री नहीं चाहिए तो थ्री माइनस कर दो, या तो ऐसे लिख लो, ठीक है। तो इस चीज़ को लिखने के ये दो तरीके हैं, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो आगे एक प्रॉपर्टी आती है वो पढ़ लेते हैं, ये भी कह लो इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी ही है, ठीक है, इसका ध्यान रखेंगे एक बार। ये प्रॉपर्टी क्या कहती है कि अगर कहीं पे लिखा हो कि a into b greater than zero है, ठीक है, तो क्या होगा, दो नंबर्स का प्रोडक्ट पॉजिटिव हो रहा है तो दो सिनेरियोज हो सकते हैं, या तो दोनों नंबर ए भी ग्रेटर देन जीरो आ रहा हो एंड बी भी ग्रेटर देन जीरो आ रहा हो, या फिर क्या हो रहा हो कि ए भी नेगेटिव हो एंड बी भी नेगेटिव हो। तो ये दो पॉसिबल सिनेरियोज हैं इस केस में। और अगर A B let's say negative है तो क्या हो सकता है कि ए पॉजिटिव है एंड बी नेगेटिव है, या फिर और ए नेगेटिव है एंड बी इज पॉजिटिव. इस केस में ये दो सिनेरियोज हो सकते हैं। इसका हम कभी यूज कर लेते हैं सॉल्व करने में क्वेश्चन। मैं वो भी आपको एक क्वेश्चन करवा देता हूँ, लेकिन वैसे क्वेश्चंस हम एक और हमारे पास सिंपलर अप्रोच है उससे भी सॉल्व करते हैं। ये अभी जो हमने सीखा उससे एक क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं। मान लो इस तरह से क्वेश्चन आ जाए कोई और बोले कि आप x का इंटरवल बताओ या x बताओ या x की सोल्यूशन बताओ इस इनइक्वालिटी के लिए। अब हमने देखा यहाँ पे दो चीज़ें मल्टीप्लाई हो रही है ना, ये a हुआ तो ये b हुआ, तो दोनों का प्रोडक्ट पॉजिटिव आ रहा है, तो दो सिनेरियोज हो सकते हैं। या तो क्या हो रहा होगा कि x minus one greater than zero है एंड x माइनस थ्री भी ग्रेटर देन ज़ीरो है, और क्या हो सकता है इसके अलावा दोनों नेगेटिव ही हो रहे हो, ये भी हो सकता है x माइनस थ्री भी नेगेटिव। तो अगर x ग्रेटर देन वन आ रहा है, यहाँ से x ग्रेटर देन वन आ जाएगा and x greater than three यहाँ से आ जाएगा, यहाँ क्या आएगा x less than one and x less than three यहाँ पे आ गया। तो इनको जब हमने प्लॉट करा नंबर लाइन पे तो ये कह रहा है वन से बड़ा और ये कह रहा है थ्री से बड़ा। तो अब कॉमन पोर्शन क्या आ गया, कॉमन पोर्शन एंड लेना, यहाँ पे इंटरसेक्शन होएगी, इंटरसेक्शन तो फिर क्या आई x ग्रेटर देन थ्री आ गया इंटरसेक्शन, ठीक है। तो इसको करा इधर, ये कह रहा है यहाँ पे वन और यहाँ पे थ्री, ये कह रहा है या तो थ्री से छोटा हो यार या फिर वन से छोटा हो, तो इन दोनों की इंटरसेक्शन आ जाएगी, x से छोटा हो गया। और यहाँ बीच में क्या चल रहा है, बीच में और चल रहा है, तो फाइनली इन दोनों को दोबारा से प्लॉट करा, यहाँ पे ये कह रहा है वन से छोटा और यहाँ पे ये कह रहा है थ्री से बड़ा, तो फाइनली आंसर क्या आ गया, x belongs to minus infinity to one open union three open to infinity. मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा ये टॉपिक। ये लास्ट क्वेश्चन जो हमने किया ना अभी, इसको करने का एक और मेथड है, उसको हम बोलते हैं वेवी कर्व मेथड, वो हम नेक्स्ट वीडियो में अभी देखेंगे, ठीक है। तो ये लेक्चर आप तब तक अच्छे से पढ़ लो, ताकि हम जब आप नेक्स्ट वीडियो देखो तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से वेवी कर्व मेथड समझ में आए। Alright, so let's meet up in next lecture.